hello friends, नमस्ते। Welcome to cherish your dream. Friends, आज के मैं आज के वीडियो में मैं आपके साथ अपने लिविंग रूम का टूर शेयर करूंगी, किस तरीके से मैंने अपने लिविंग रूम को डेकोरेट किया है। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का वीडियो। फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियो के लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंच सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो।
ये है हमारा मेन गेट और जैसे ही हम मेन गेट से एंटर करते हैं तो आता है हमारा ड्राइंग रूम। हमारे मेन गेट से बिल्कुल अटैच है ड्राइंग रूम हमारा लिविंग रूम। इस तरीके का दिखता है हमारा ड्राइंग रूम। ये है एक ओवरव्यू। मैं आपको इस वीडियो में अपने ड्राइंग रूम की एक एक सिंगल सिंगल डिटेल दूंगी और आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ड्राइंग रूम कैसा लगा और आपको मेरे ड्राइंग रूम में सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी। फ्रेंड्स, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेन गेट से। ये जो मेन गेट है, जब मैं जहाँ इसको बंद करते हैं, इसके पीछे साइड में मैंने गणेश जी का स्टैचू लगाया हुआ है। ये पीतल का है, इसमें केवल बप्पा का फेस है और उसके बाद इस वॉल पे यहाँ पे इंटरकॉम दिया हुआ है। और जब आप ये साइड वाली बॉल पर आएंगे तो यहाँ पर मैंने की होल्डर को होल्ड किया हुआ है, जिससे कि जब भी जाना कहीं जाना होता है तो की को लेना और वहाँ पे फिर से हैंग करना बहुत ही आसान रहता है। इस की होल्डर को मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया था और उसके पास में यह है हमारा कॉमन बाथरूम। फ्रेंड्स, हम एक बिल्डर फ्लैट में रहते हैं तो यहाँ पर ये जो आप विंडो देख रहे हैं ये साफ्ट में ओपन होती है, जो कि एक वेंटिलेशन के लिए दिया हुआ है। और वहाँ यहाँ पास में रखा है हमने फ्रिज, क्योंकि हमारा किचन बहुत छोटा है, किचन में फ्रिज का स्पेस नहीं है, इसलिए हम फ्रिज को अपने लिविंग रूम में ही रखते हैं। और जो सोफ़े की एक पफ़ी है, मैंने उसको फ्रिज के पास में रखा हुआ है। और इस तरीके से है हमारा एल शेप सोफ़ा। ये एक लेदर सोफ़ा है। इसका जो कलर है वो हमने वॉलपेपर से हल्का सा मैच कराने की कोशिश की थी कि उस तरीके का हम सोफ़े का कलर वगैरह लें।
और बीच में है सेंटर टेबल। और ये जो आप लंबी वाली पफी देख रहे हैं, इसका यूज़ हम तब करते हैं, इसको हम तब सोफ़े के साइड में लगा लेते हैं जब घर में ज़्यादा गेस्ट आए हुए होते हैं या ज़्यादा लोगों के लिए हमें ज़रूरत होती है। अदरवाइज़ हम इसको ऐसे साइड में ही रख देते हैं, इससे कि स्पेस थोड़ा सा खुला खुला लगता है। और सामने ये आप देख रहे हैं, ये हमारा L C D panel. Friends, मैंने नीचे बहुत ज़्यादा चीज़ें डेकोरेट नहीं की की हुई हैं क्योंकि मेरी बेटी बहुत छोटी है और वो फिर सामान को इधर उधर फैला देती है और अगर कोई एक्सपेंसिव सामान होगा तो उसको टूटने का और नुकसान होने का भी डर रहता है। ये जो हमारा एल सी डी पैनल है, ये आप देख रहे हैं ऊपर इस तरीके से हमने इसको डेकोरेट किया है। आप जो सबसे ऊपर देख रहे हैं जहाँ पे राधा कृष्ण जी का मूर्ति है, ये हमको ज्वेलर्स ने दी थी जब हमने अपनी शादी की ज्वेलरी पर परचेस की थी। उसके साइड में आप देख रहे होंगे मोर। ये जो पीकॉक है ये मेरी मम्मी पुरी जगन्नाथपुरी गई थी वहाँ से लाई थी। और साथ पास में मैंने रखा है हंसों का जोड़ा। और यहाँ पे साइड में एक बहुत सुंदर से बहुत अट्रैक्टिव मैंने कान्हा जी को डेकोरेट किया, एज अ डेकोरेशन के लिए उनको रखा हुआ है। और ये छोटी छोटी क्यूट क्यूट सी परियाँ, इनको भी हमने अमेज़न से परचेस किया था। और आप जो पीछे देख रहे हैं, ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी दिखाया था, मेरा डी I Y है। वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दूँगी, प्लीज़ प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर चेक कीजिएगा। उसमें मैंने कुछ जो नॉन जिसमें आपके बिना पैसे खर्च किए आप किस तरीके से अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं उसके बारे में बताया था। और ये नीचे रखा है एक छोटा सा टेडी। <laughs> उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं साइड में ये फ़िश रखी हुई है। ये ये फ़िश भी लकड़ी की बनी हुई है। आजकल मेरी बेटी को बेबी शार्क का बहुत शौक है, तो मेरे पेरेंट्स जब पुरी गए थे तो उसके लिए लेके आए थे। और यहाँ नीचे जहाँ पर कार रखी हुई है, पहले वहाँ पर मैं बुक्स को रखती थी, लेकिन अब आ, मेरी बेटी उसको बुक्स को वहाँ पर रहने नहीं देती है, सारी बिखरा देती है, इसलिए यहाँ पर मैंने उसके टॉयज़ ही रख दिए हैं। अगर आप मुझसे कहेंगे तो मैं अपने एल सी डी पैनल का एक पूरा डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगी उसके। और ये है हमारे लिविंग रूम की छत, जो कि इस तरीके से इसमें अंदर जो लाइटिंग की गई हुई है ये बहुत ही प्यारी लगती है, बहुत ही अच्छी लगती है और ये लिविंग रूम के लुक को और बढ़ा देती है।
फ्रेंड, जो आप पीछे की बॉल देख रहे हैं, यहाँ पर ये वॉलपेपर यूज़ किया किया गया है और ये है साइड की एक बॉल जो कि किचन के भी बाहर एंट्रेंस की बॉल है और ये ड्राइंग रूम के लुक को भी बहुत बढ़ा देती है। इस बॉल में आप देखेंगे इस तरीके से सेक्शन प्रोवाइड किए हुए हैं। जो नीचे के तीन सेक्शन है इसमें मैंने अपनी बेटी के टॉयज़ ही रखे हैं क्योंकि वो यहाँ तक पहुँच जाती है और सामान को बिखरा देती है, और अगर यहाँ पे इसके टॉयज़ रहते हैं तो वो उनको उनके साथ उनको लेके खेल लेती है। इससे आ, मेरा कोई नुकसान भी नहीं होता है और वो अपने टॉयज़ के साथ खेल भी लेती है। और यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे यहाँ पर मैंने एक राजस्थानी जोड़ा रखा हुआ है और ये दो ट्रॉफ़ी जो कि मेरी सिस्टर इन लॉ ने मुझे मेरे बर्थडे पे गिफ्ट की थी, वर्ल्ड बेस्ट भाभी। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है <laughs> आप समझ सकते हैं इस बात को। और एक ये कोटेशन सा हल्का सा डेकोरेटिव पीस और ऊपर मैंने एक फ्रेम को रखा हुआ है। और यहाँ पर साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने दो फ्लावर पॉट फ्लावर पॉट लिए हुए हैं और उन फ्लावर पॉट को मैंने यहाँ पे डेकोरेट किया हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ फ्रिज पे, यहाँ पे ऊपर मैंने ये तीन आ, मतलब जार रख, रखे हुए हैं, इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स रख देती हूँ।
Thank you so much for watching this video. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you so much.